हेलो डियर स्टूडेंट्स, सो मैं Navneet Bhandari वेलकम करता हूं आपका अपने चैनल पर। तो आज बच्चों मैं कोई कंसेप्ट तो नहीं लेकर आया, बट हाँ मैंने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसको हम बोलेंगे सीबीएसई बोर्ड की पीवाईक्यू सीरीज। थंबनेल में आप जब भी आप मेरे थंबनेल चेक करोगे तो ऊपर लेफ्ट साइड पर या फिर हो सकता है राइट साइड पर आपको एक छोटी सी स्ट्रिप मिलेगी जिसपे आपको आइडिया हो जाएगा कि कंसेप्ट वीडियो है या पीवाईक्यू वीडियो है या ट्रिक वीडियो है, राइट। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, it is a score booster. आज मैं 2020 में जितने भी एमसीक्यूज आए थे उनको सॉल्व करूंगा और आपको डिटेल सोल्यूशन दूंगा, राइट। ये मेरी पीवाईक्यू सीरीज चल रही है तो इसकी बहुत सारी वीडियोस आपके पास आती रहेगी और आपको आइडिया हो जाएगा कि हाँ किस साल में डिफिकल्टी लेवल क्या था, राइट। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि 2024 का पेपर बहुत ही आसान आएगा। जैसा कि मैं देख भी पा रहा हूँ जेई का पेपर अगर मैं एनालिसिस करूँ तो डिफिकल्टी लेवल वैसा नहीं आ रहा जैसा आना चाहिए। Okay, so hope for the best. हम पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, क्योंकि मैं चाहूंगा कि मेरी वीडियो का कंटेंट ज्यादा हो, बातें कम हो और कंटेंट ज्यादा हो, राइट। तो हमारा पहला क्वेश्चन है 2020 से ही, if net electric flux through a closed surface is zero then what we can interfere. See, वैसे मैं आपको बता देता हूं कि फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, E vector dot A vector, angle between this, if I open this dot product it will become E A cos theta, right, and this theta is angle between electric field intensity and area vector. जैसे कि अगर मान लो ये हमारे पास कोई सरफेस है और इसका एरिया वेक्टर क्या होगा, हमेशा normal, right. So direction of this area vector will be taken as perpendicular to the surface, right. तो कंसेप्ट पे नहीं जाऊंगा, हम क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, no charge is enclosed by the surface. बिल्कुल इंटरेस्टिंग बात है और ये बहुत सही बात भी है। देखो हमको पता है कि what is flux according to Gauss law, it is charge enclosed over epsilon naught. तो अगर चार्ज एनक्लोज ही नहीं है तो फ्लक्स बाय डिफॉल्ट जीरो हो जाएगा। If there is no enclosed charge then definitely flux will be zero. तो ए ऑप्शन ही ठीक है। फिर भी मैं बाकी ऑप्शंस रीड कर देता हूं आपके लिए। Uniform electric field exist within the surface, गलत। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो फ्लक्स भी होगा ना। विद इन द सरफेस अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो फील्ड लाइंस पास भी तो करेगी सरफेस को, तो ये नहीं हो सकता। Electric potential vary point to point, अगर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वेरी कर रहा है, see electric field is what, dV by dx. अगर हम एक्स एक्सिस की बात करें माइनस डीवी बाय डीएक्स। अगर पोटेंशियल वेरिएबल है तो फिर से वही बात आ गई ना कि इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है, तो ये बात भी गलत होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा भाई, चार्ज इज प्रेजेंट, अगर चार्ज प्रेजेंट होगा तो फिर फ्लक्स जीरो कैसे हो सकता है, तो ये बात भी गलत है। तो इसका सही ऑप्शन हमेशा क्या होगा कि कोई चार्ज एनक्लोज नहीं था सरफेस के द्वारा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों।
Next question is electric dipole consisting a charge plus Q and minus Q separated by distance L, okay, and it is in stable equilibrium. Stable equilibrium का मतलब थीटा इक्वल्स टू 0 डिग्री बच्चों, और हमको जो डाइपोल दे रखा है वो दे रखा है प्लस क्यू से माइनस क्यू, और सेपरेशन, सेपरेशन जो दे रखी है बच्चों वो दे रखी है एल। जनरली हम Q into two A as a dipole moment use करते हैं और सेपरेशन टू ए लेते हैं, बट यहाँ पर इस चीज पर थोड़ा ध्यान रखना कि सेपरेशन एल दे रखी है, हमारा मतलब जो टू ए होता था वो एल दे रखा है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या बोला बच्चों कि बताओ भाई इस केस में पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी। मैं आपको बता देता हूँ बच्चों कि पोटेंशियल एनर्जी ऑफ डाइपोल का एक फॉर्मूला होता है हमारे पास, that is minus PE cos theta, where theta is angle which a dipole moment is making with electric field. जैसे कि यहाँ पर बोल ही दिया कि स्टेबल इक्विलिब्रियम है तो theta is 0 degree as it is defined. अगर थीटा 0 डिग्री है तो सिर्फ और सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या बचेगा, minus P E cos 0 is 1 obviously, तो मैं इसको 1 लिख देता हूँ यहाँ पर। अब डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला क्या होगा, क्यू, और यहाँ पर सेपरेशन कितने हैं दोनों चार्जेस के बीच में एल, और इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, और ये ना माइनस का साइन, तो यानी कि इसका सही आंसर होना चाहिए minus Q L E, and this is my option number C. इसमें कुछ बच्चे ना जीरो मार्क कर सकते हैं सिर्फ ये पढ़कर कि स्टेबल इक्विलिब्रियम है तो जी जीरो है। अरे जीरो तो एंगल होता है, एनर्जी थोड़ी जीरो होगी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, गलती मत करना। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम चले तो अगला क्वेश्चन है करंट इलेक्ट्रिसिटी से 2020 में। तो बच्चों इसमें क्या बोला गया देखो, there are two resistors R1 and R2 of 4 ohm and 6 ohm and they are connected in parallel across a battery. Okay, हम ऐसा करते हैं बच्चों, सबसे पहले सर्किट को बना ही देते हैं। तो इस तरह से दो रजिस्टर्स हमको बोले गए हैं जो कि पैरेलल में कनेक्टेड है। तो ये है 4 ओम का रजिस्टर और ये है 6 ओम का resistor and they are connected across a battery. Okay, जो भी बैटरी का वोल्टेज होगा दोनों के लिए मेरे ख्याल से सेम रहने वाला है क्योंकि दोनों पैरेलल में है, राइट। इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या रहेगा वी, और इसके अक्रॉस भी वोल्टेज क्या रहेगा वी। आपसे पूछा गया बच्चों की बताओ दोनों में पावर डिसिपेशन का क्या रेशियो होगा। आपको शायद पता होगा, अगर ये पैरेलल में है और वोल्टेज सेम है, राइट, इसका रेजिस्टेंस मान लो आर वन और इसका रेजिस्टेंस क्या है आर टू, तो पावर को मैं एज ये भी लिख सकता हूँ V square by R. Power can be written as V square by R, क्योंकि वोल्टेज सेम है। तो यहां से बिल्कुल कहानी क्लियर हो गई बच्चों कि अगर मैं P one by P two करूंगा तो ये होने वाला है V square by R one divide by V square by R two. और अगर इसको मैं सही से लिखूं तो P one by P two मेरा बन जाएगा R two by R one, right. यानी कि आंसर आ जाएगा, अगर मैं P one ratio P two निकालूंगा तो वो होगा R two by R one, और आर टू कितना है सिक्स और आर वन कितना है four, right. So its answer should be P one by P two should be three ratio two. तो इसका सही ऑप्शन क्या होना चाहिए बच्चों, थ्री रेशो टू। मैंने सिंपल सा फॉर्मूला यूज करा, यहाँ पर मैं आई स्क्वायर आर नहीं यूज करूंगा ऑब्वियसली। अगर आई स्क्वायर आर यूज करता तो मैं सीरीज के लिए यूज करता, क्योंकि वहां पर करंट सेम रहता है। यहाँ पर मैंने देखा कि पैरेलल में तो वोल्टेज सेम होगी, इसलिए मैंने ये अप्रोच लगाई बच्चों। आई होप आपको ये बात समझ आई होगी। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is again very important and very interesting to see. The magnetic dipole moment of a current carrying coil does not depend on. जब भी किसी कॉइल में करंट फ्लो करता है बच्चों, राइट, तो मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, एम वेक्टर, जो कि किसके बराबर होगा, करंट इनटू एरिया वेक्टर। अगर नंबर ऑफ टर्न्स है तो N number of turns, current into area vector. जो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन है वही मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन होती है, क्योंकि कभी हम डिटेल वीडियो में बात करेंगे कि एक करंट कैरिंग लूप के पास नॉर्थ पोल भी होता है और साउथ पोल भी होता है, राइट। तो एरिया पर डिपेंड करेगा, करंट पर डिपेंड करेगा और नंबर ऑफ टर्न्स पर डिपेंड करेगा, बट ये इस बात पर डिपेंड नहीं करेगा बच्चों कि किस मटेरियल से वो नंबर ऑफ टर्न्स बनी हुई है, राइट। तो हमारी बात का आंसर भी यही होगा कि मैग्नेटिक मोमेंट किस पर नहीं डिपेंड करेगी, वो मटेरियल पर डिपेंड नहीं करेगी कि वो मटेरियल क्या जिससे नंबर ऑफ टर्न्स आपने इसको दी है। नंबर ऑफ टर्न्स पर डिपेंड करेगी, yes, area of cross section बिल्कुल सही, और करंट पर भी, लेकिन इस बात से फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर कि नंबर ऑफ टर्न्स किस मटेरियल की है। Okay, so next question, large aperture of objective lens in an astronomical telescope is. Okay, देखो ये बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। ये हम जब भी टेलीस्कोप का डायग्राम बनाते हैं बच्चों तो ऑब्जेक्टिव लेंस को हम थोड़ा सा बड़े अपर्चर का रखते हैं, सी, और जब हम आईपीस बनाते हैं तो आईपीस कंपैरेटिवली छोटे अपर्चर का होता है, राइट। आपको पता भी होगा कि जब भी हम मैग्निफिकेशन या मैग्नीफाइंग पावर निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला क्या होता है हमेशा, F naught by F E. इसका बड़ा साइज होने का एक सिंपल सा रीजन है भाई कि मुझे डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखना है तो मैं चाहूंगा कि maximum number of light rays आकर गिरे। Purpose is to collect maximum number of rays.
क्योंकि जितना बड़ा अपर्चर होगा उतनी मैक्सिमम रेज आकर टकराएगी उस अपर्चर से, कुछ रिफ्लेक्ट हो जाएगी लेकिन मैक्सिमम रिफ्लेक्ट होगी और एक ब्राइट इमेज बनाएगी। हम इसको ये भी बोल सकते हैं वो इमेज का रेजोल्यूशन बढ़ा देगी। दूर के ऑब्जेक्ट की डिटेलिंग देखनी है, दूर के ऑब्जेक्ट को पास देखना और डिटेल से देखना है, राइट। तो मेन पर्पस क्या होगा? Increasing the resolving power of telescope. Resolving power is all about कि आप कितनी रेज को गैदर कर रहे हो और इमेज का रेजोल्यूशन मतलब इमेज में कितनी ज्यादा डिटेलिंग आपको नजर आ रही है, राइट। तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि हम ब्राइटनेस को डिक्रीज नहीं करना चाहेंगे, साइज इंक्रीज नहीं करना है। टेलीस्कोप साइज इंक्रीज नहीं करता, दूर की चीजों को पास दिखाता है, right, and decrease the length of telescope, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। इसका सही ऑप्शन क्या होगा बच्चों? रिजोल्विंग पावर, रिजोल्व इमेज देखनी है, डिटेलिंग देखनी है आपने। इसके बाद एक क्वेश्चन है बच्चों, देखो कि दसवीं क्लास का बच्चा भी बहुत इजीली कर सकता है। अगर आप इस क्वेश्चन को रीड करो, a biconvex lens of glass having refractive index 1.47 immersed in a liquid, it become invisible. Lens invisible हो गया पानी में डालते ही, ये जिस भी लिक्विड में हम डाल रहे हैं, and behave like a plain glass plate, the refractive index of liquid. चलो समझते हैं इस बात को भी। देखो लेंस को अगर मैं एक लिक्विड में डाल दूं बच्चों, अगर लेंस को एक लिक्विड में डाल दिया जाए और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लाइट गिर तो रही है but it is behaving like a plain glass और ग्लास, uh, प्लेट, तो इसका मतलब लाइट गिर तो रही है बट ये लाइट रेज गिर, गिरने के बाद भी सीधी ही रह गई। अगर ये सीधी ही रह गई, इसकी तो एक ही वजह हो सकती है कि जो बाहर मीडियम है और जो ये ग्लास है दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एग्जैक्टली मैच हो गया। क्योंकि अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैच होगा, there is no rarer to denser, there is no denser to rarer, light will go straight. ना तो कोई बेंडिंग होगी टुवर्ड्स नॉर्मल, ना कोई बेंडिंग होगी अवे फ्रॉम नॉर्मल, और लाइट हमेशा सीधा चलेगी। तो एक ही पॉसिबिलिटी नजर आती है कि अगर लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.47 तो इस लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बच्चों क्या होगा, 1.47। यही कंडीशन है कि लेंस उस लिक्विड में जाते इनविजिबल भी हो जाएगा और लाइट रेज ना तो कन्वर्ज होगी ना डाइवर्ज होगी। हाँ, इस केस में मैं ये भी बोल सकता हूँ बच्चों कि जो इस लेंस की पावर है वो ओवरऑल पावर क्या हो जाएगी, जीरो। इस लेंस की जो ओवरऑल फोकल लेंथ है बच्चों वो क्या हो जाएगी, इन्फिनिटी। तो ये क्वेश्चन को इनडायरेक्टली मैं ये भी पूछ सक-, पूछ सकता था कि अगर वो प्लेन ग्लास प्लेट की तरह बिहेव कर रहा है तो what will be power and what will be focal length. तो मैंने तीनों ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पर खोल दिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। Now next question is for a glass prism the angle of minimum deviation.
will be smallest for the light. यार ये तो बच्चों वाला सवाल हुआ। अब देखो हम छोटी क्लासेस से ये डायग्राम बनाते आ रहे हैं कि भाई अगर ये प्रिज्म है बच्चों ऐसे, इस पर जैसे ही एक व्हाइट लाइट बीम गिरती है तो ये एक्चुअल में सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है कुछ ऐसे। आपको सेवन कलर्स का बैंड मिलता है जिसमें नीचे वाला होता है वॉयलेट और ऊपर वाला क्या होता है रेड। आप खुद भी देख पा रहे हो कि जो सबसे ज्यादा बेंड हो रही है लाइट, देखो जो लाइट सबसे ज्यादा बेंड हो रही है और जो लाइट सबसे कम बेंड हो रही है, आपको साफ नजर आ रहा है कि red colour is bending least, इसकी डेविएशन सबसे कम है, और violet colour is bending most, इसकी डेविएशन सबसे ज्यादा है। ओके, और कहीं ना कहीं जो बेंडिंग है वो वेवलेंथ पर भी डिपेंड करती है। Due to its longest wavelength red colour will deviate least, due to its longer wavelength its refractive index is also minimum. अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिनिमम होगा तो बेंडिंग भी कम होगी। और एक और बात मैं बोल सकता हूँ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिनिमम होने की वजह से रेड कलर हमेशा ग्लास में सबसे फास्टेस्ट ट्रेवल करेगा। तो ये कुछ बातें हैं जो नोट करने वाली है बच्चों। डिटेल वीडियोस में सब कुछ मैं बताऊंगा। हाँ, अभी हम इसको अगर pyq सीरीज की अकॉर्डिंग चले तो लेक्चर को छोटा रखना है, और फिर भी मैं आपको थोड़ा थोड़ा डिटेलिंग्स देने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर हमेशा क्या होगा बच्चों, रेड कलर। अगर वीडियो आपको पसंद आए बच्चों तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। It will definitely give me some motivation कि मैं आपके लिए कुछ इस तरह से ही वीडियोस क्रिएट करता रहूं। और I am damn serious about that. अगर मुझे कुछ पॉजिटिव कमेंट्स मिलेंगे तो मैं डेफिनेटली आपके लिए बहुत कुछ पॉजिटिव लेकर आऊंगा, ठीक है। अगला question, which of the following statement is not correct for Rutherford model. आप सबको रदरफोर्ड मॉडल तो याद होगा। इसका एक फेमस एक्सपेरिमेंट था गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, जिसको गिग्नर मार्सन एक्सपेरिमेंट भी बोला जाता है। ओके, तो क्या बात गलत है ये बतानी है। Most of the space inside atom is empty, ये तो प्रेडिक्ट कर दिया था उसने, क्योंकि mostly alpha particle went straight, ये बात तो सही थी दोस्त। Electron revolve around the nucleus under the influence of Coulombian force of attraction या कूलम्ब फोर्स, ये बात तो उसने कभी बोली ही नहीं, क्योंकि ये रिवॉल्विंग वाली बात तो मेरे ख्याल से बोहर ने बोली थी कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे और फिक्स ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे, right. Most of the mass of atom and positive charge is concentrated at the centre, ये बात भी रदरफोर्ड ने बोली थी, ये वाली बात भी रदरफोर्ड ने बोली थी। And stability of atom was established by the model. Actual में जहां तक मुझे लगता है, अगर मैं टू बी ऑनेस्ट बोलूं, stability of atom was established by the model, ये बात गलत है। ये इलेक्ट्रॉन वाली बात तो कहीं ना कहीं फिर भी हम डाइजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना ये लिखा हुआ है कि electron revolve around the nucleus under the influence of Coulomb force, but हाँ इसने इसमें ये नहीं लिखा हुआ ना कि they revolve in a fix orbit.
तो stability of atom was established by the model, ये बात गलत है भाई, ये वाली बात सही मान ली जाएगी, क्योंकि यहाँ पर ये तो बोला है कि इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं लिखा हुआ ना कि इलेक्ट्रॉन स्टेशनरी ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं, तो ठीक है बात बिल्कुल ये वाली, ये वाली बात गलत है। स्टेबिलिटी नहीं थी भाई, स्टेबिलिटी कैसे हो सकती है? इलेक्ट्रॉन, इसने बोला इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो फिर वो एक एक्सेलरेटिंग चार्ज हो गया ना सर्कुलर मोशन में, और एक्सेलरेटिंग चार्ज ईएम वेव पैदा करेगा। इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो सही, लेकिन due to EM wave production ये कुछ ना कुछ एनर्जी लूज करता रहेगा, और एक ऐसी सिचुएशन आएगी जब स्पाइरल पाथ फॉलो करते करते ये न्यूक्लियस से टकरा जाएगा। तो स्टेबिलिटी वाली बात गलत है, ये वाली बात गलत है, और बाकी स्टेटमेंट हम सही मान लेंगे इसके लिए। आगे चलते हैं। तो ये हमारा 2020 के एमसीक्यू का आखिरी क्वेश्चन है बच्चों। Photons of energy of 1 electron volt and 2 electron volt are successfully uh, incident on a metallic surface of work function 0.5 electron volt. The ratio of kinetic energy, बहुत आसान है भाई, देखो वर्क फंक्शन, ठीक है, देखो वर्क फंक्शन डिफाइंड है भाई कि 0.5 है। एक बार इस पर जो रेडिएशन गिर रहा है उसका जो एनर्जी का वैल्यू है वो है बच्चों 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एक बार जो रेडिएशन गिर रहा है उसका वैल्यू है 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, लेकिन मैंने बोला ना मेटालिक सरफेस का वर्क फंक्शन फिक्स है जो कि कितना 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यहाँ पर भी कितना बच्चों 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। हमको ये रेशो बताना है कि भाई जो मोस्ट एनर्जेटिक फोटो इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और दोनों में से निकलेगा ही क्योंकि as a you can see that given जो एनर्जी है वो वर्क फंक्शन से तो ज्यादा ही है, इलेक्ट्रॉन तो निकलेगा ही। जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है उसकी काइनेटिक एनर्जी का रेशो क्या है? आप सबको पता होगा बच्चों की kinetic energy according to Einstein photoelectric equation क्या होती है, H mu minus work function. अब जो ये एच म्यू फैक्टर है इस केस में तो 1 है और वर्क फंक्शन कितना है 0.5, तो यानी कि इस केस में बच्चों जो काइनेटिक एनर्जी आएगी वो आएगी 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और इस केस में बच्चों kinetic energy in this case will be again H mu minus work function, but यहाँ पर एच म्यू का वैल्यू दे रखा है 2, तो 2 माइनस 0.5, तो यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी आएगी वो आएगी 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये है 0.5, वो है 1.5। अगर मैं रेशो की बात करूंगा 0.5 divide by 1.5 is going to be 1 ratio 3। So this is all about some MCQs which I have taken from paper, uh, 2020। ऐसी दिल्ली 2020 का पेपर भी मैं, uh, कोशिश करूंगा कि कल ही आपको प्रोवाइड कर दूं। तो चैनल पर वीडियोस आती रहेगी और बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली आएगी, राइट। तो चैनल के साथ बने रहे, और अगर आपको इस वैल्यू, इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिलती हो बच्चों तो इसको प्लीज़ बाकी स्टूडेंट्स तक भी पहुंचाएं और कमेंट्स करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपसे बड़ी जल्दी अगली वीडियो में। Thank you so much for watching.